नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही खूबसूरत से फूलों वाले पौधे के बारे में, जिसका नाम है गोम्फ्रीना। गोम्फ्रीना का पौधा आप पूरे साल अपने घर पर लगा सकते हैं और बहुत ही आसानी से ये पौधा घर पर लग जाता है। अगर सिर्फ एक बार आप नर्सरी से इसका पौधा खरीद के लाते हैं या कहीं से इसके बीज लाते हैं तो अपने आप ही इसके जो बीज गिरते हैं उनसे इसके पौधे खुद ही उग जाते हैं। बहुत कम केयर में ये पौधा बहुत अच्छी फ्लावरिंग देता है। इसके फूलों को अगर आप टच करते हैं तो जो इसके फूल होते हैं बिल्कुल पेपर की तरह लगते हैं। और सबसे ख़ास बात तो यह है कि एक बार फूल खिलने के बाद डेढ़ से दो महीने तक इसके फूल ऐसे ही पौधे पे बने रहते हैं। अगर इनके फूलों की आप माला बनाते हैं तो बहुत ही लंबे टाइम तक जो माला होती है बिल्कुल ताज़े फूलों की तरह दिखती है। तो इस पौधे को आप अपने गार्डन पर ज़रूर जगह दीजिए। अब हम बात करते हैं इसकी केयर टिप्स के बारे में। सबसे पहली चीज़ सनलाइट। इस पौधे की अच्छी ग्रोथ के लिए, अच्छी फ्लावरिंग के लिए इसको पाँच से छः घंटे की धूप की ज़रूरत होती है। पाँच से छः घंटे की धूप में ये पौधा बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करता है, साथ ही पौधे की ग्रोथ भी बहुत अच्छी होती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं वाटरिंग की कि इस पौधे को कितने पानी की ज़रूरत है। इस पौधे को आप पानी तभी दें जब आपको लगे कि मिट्टी की ऊपर की लेयर सूख गई है। आपको बहुत ज़्यादा इस पौधे को पानी नहीं देना है। जब गमले की मिट्टी की ऊपर की लेयर सूख जाए तभी इसको पानी दें। अगर आप बहुत ज़्यादा पानी देंगे तो जो इस पौधे की नीचे से जड़ें हैं वो सड़ने लगेंगी और पौधा ख़राब हो जाएगा। नेक्स्ट बात हम करेंगे, जो ये पौधा होता है, जो इसका तना होता है वो बहुत ही पतला होता है। तो इस पौधे को जब जैसे जैसे ये पौधा बढ़ता है तो इस पौधे को ज़रूरत होती है सहारे की। तो आपको इस पौधे को सहारा देना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो जो इसका पौधा है बिल्कुल लटक जाता है। जैसे आप देखिए, मैंने इन पौधों को एक लकड़ी की स्टिक से इस तरीके से बांधा हुआ है। तो इन पौधों को लकड़ी की स्टिक में बांधना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, नहीं तो पौधा आपका बिल्कुल लटक जाएगा। आप कोई भी लकड़ी की स्टिक ले सकते हैं, पतली मोटी, और उससे पौधे को हल्के हाथों से बांध दें। पौधे को अगर आप किसी भी सूतली या किसी और तागे से बांध रहे हैं तो बहुत ज़्यादा टाइट से ना बांधें। अगर आप बहुत ज़्यादा टाइट से बांधेंगे तो जो पौधे का स्टेम है वो टूट सकती है। तो देखिए, जितने भी मेरे पास इसके पौधे हैं मैंने सब में इस तरीके से लकड़ी लगा के उनको बांधा हुआ है, जिससे जो मेरे पौधे हैं इस तरीके से ऊपर को उठे हुए हैं, नहीं तो इनका जो पौधा होता है बिल्कुल नीचे की तरफ झुक जाता है। तो इस तरीके से आपको अपने पौधे को सपोर्ट देना बहुत ज़रूरी है। नेक्स्ट हम बात करते हैं दोस्तों, जो ये पौधा है मैंने आपको बताया कि जो इसकी स्टेम होती है बहुत ज़्यादा पतली होती है। तो अगर आप इसका पौधा बीजों से उगा रहे हैं या फिर नर्सरी से छोटा पौधा ला रहे हैं तो जब आप उस पौधे को देखेंगे तो आपको दिखेगा कि जो पौधा है बिल्कुल पतला सा है। आपको उसको देख के लगेगा कि इसमें फ्लावर भी आएंगे या नहीं आएंगे। जब आपका पौधा चार से पाँच इंच का होता है तो जो ऊपर से उसकी टिप आती है उसको आपको तोड़ देना है। जब आप ऊपर की टिप को तोड़ेंगे तभी नीचे से नई नई ब्रांचें आएंगी और पौधा घना बनेगा और उसमें तभी ज़्यादा फ्लावरिंग होगी। ये देखिए, इस तरीके से मैंने इसकी ये टिप तोड़ दी है। और जब आपका प्लांट इस तरीके से बड़ा हो जाए तब भी आपको उसकी टिप को तोड़ते रहना है पौधे को घना बनाने के लिए, क्योंकि पौधा जितना ज़्यादा घना होगा उतनी ज़्यादा उसमें फ्लावरिंग होगी।
नहीं तो दोस्तों जो इसकी पौधा है, अगर आप पिंचिंग नहीं करेंगे तो इसका पौधा बिल्कुल पतली सी एक स्टेम रह जाएगी और उसमें फ्लावरिंग बहुत ही कम होगी। इसके साथ ही दोस्तों जो इसके फूल होते हैं डेढ़ से दो महीने तक खिले रहते हैं और हमें पता भी नहीं लग चलता कि जो फूल हैं अब वो सूखने लगे हैं। तो टाइम टाइम पे फूलों को हटाना बहुत ज़रूरी है। अगर हम फूलों को नहीं हटाएंगे तो नए फूल नहीं आएंगे। दोस्तों जब आपको जो इसके फूल हैं वो पीछे साइड से हल्के से ब्राउन होने लगते हैं तो उन फूलों को आप प्लांट से हटा दीजिए, क्योंकि ये फूल अब पुराने हो चुके हैं और इनको पौधे में अगर हम बहुत ज़्यादा लंबे टाइम तक रखे रहेंगे तो पौधे में नए फूल नहीं खिलेंगे, क्योंकि ये फूल अब बीज बनाने लग गए हैं। तो जैसे जैसे पौधा बीज बनाने लगता है तो वो नए फूलों को नहीं खिलाता। तो इस तरीके से जितने भी पुराने फूल हैं उनको तोड़ना बहुत ज़रूरी है। तो देखिए जितने भी इसमें फूल थे मैंने सारे के सारे ये हटा दिए हैं। और इसके साथ ही अगर आपको लगता है कि कोई ब्रांच बिल्कुल पतली सी और लंबी सी हो रही है तो उसकी ऊपर की टिप भी तोड़ दीजिए। इसके साथ साथ इसके जितने भी पत्ते पीले पड़ रहे हैं या फिर सूख रहे हैं उनको भी प्लांट से हटाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब ये देखिए दोस्तों, ये टायर में मेरे एक पौधा लगा है और ये पौधा बहुत ही ज़्यादा पुराना है और अब इस पौधे की हालत कुछ इस तरीके से हो गई है। हम दोस्तों दो काम कर सकते हैं, इस पौधे को उखाड़ सकते हैं और फिर से बीज डाल के नए पौधे उगा सकते हैं, या फिर अगर हम चाहते हैं कि ये पौधा हमारा फिर से ग्रो करे तो हमें इस पौधे की पूरी कटिंग करनी होगी। तो जब हम इस तरीके से पूरे पौधे की कटिंग कर देते हैं तो कुछ टाइम बाद इस पौधे की नई ग्रोथ होगी, नई नई कलियां बनेंगी, पौधा ग्रो करेगा और फिर से उसमें फ्लावरिंग स्टार्ट हो जाएगी। तो अगर आपके पास सिर्फ एक दो ही पौधे हैं तो और आप चाहते हैं कि वो पौधा फिर से ग्रो करे, तो जब आपको लगे कि आपका पौधा अब ग्रो नहीं कर रहा, उसमें फ्लावर नहीं आ रहे, तो आप उस पौधे की कटिंग कर दें। कटिंग करने से पौधा कभी भी ख़राब नहीं होता, पौधे की ग्रोथ और भी ज़्यादा अच्छी हो जाती है। तो इस तरीके से मैंने इस पौधे की पूरी अच्छे से कटिंग कर दी है और जितनी भी इस पौधे में ख़राब पत्तियां हैं उनको भी हटा दें और उसी तरीके से पौधे की केयर भी करते रहें। और कुछ टाइम बाद आप देखेंगे जो पौधे की ग्रोथ है वो स्टार्ट हो गई है और पौधे में पहले से ज़्यादा फ्लावरिंग होने लगी है। नेक्स्ट हम बात करते हैं फर्टिलाइज़र की। इस पौधे को दोस्तों बहुत ज़्यादा फर्टिलाइज़र की ज़रूरत नहीं होती। तो आप मिट्टी बनाते हैं इसको लगाने के लिए तो उस समय आप 30% इसमें गाय का गोबर, किचन कंपोस्ट या वर्मी कंपोस्ट मिला दें। उसके बाद आप इसको जो नॉर्मल पौधों को खाद देते हैं, कोई भी लिक्विड खाद हर 15 से 20 दिन में कोई भी लिक्विड खाद इसको दे देते हैं तो ये ही इसके लिए काफ़ी है। तो इस तरीके से आपको इस पौधे की केयर करनी है। बहुत कम केयर में ही ये पौधा बहुत ज़्यादा अच्छे से ग्रो करता है। तो इसी तरीके से आप भी अपने पौधे की केयर कीजिए। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करिए। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।